नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका आपके पसंदीदा फसल क्रांति यूट्यूब चैनल में। कृषि की वीडियो देखने के लिए और कृषि की जानकारी के लिए आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आपको समय पर कृषि से संबंधित जानकारी मिलती रहे।
मेरा नाम डॉक्टर रणबीर सिंह राणा है। मैं यहाँ पे एक प्रोजेक्ट है हमारा वर्ल्ड बैंक और NAHEP funded, ये जॉइंटली फंडेड प्रोजेक्ट है HPKV palampur के लिए on protected agriculture and natural farming के लिए। तो इसमें मैं प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर हूँ और इसमें हमारे साथ लगभग 20 लोग जुड़े हैं जो अलग अलग कंपोनेंट्स के ऊपर काम कर रहे हैं। और इस प्रोजेक्ट का सबसे अच्छी बात यह है कि कम से कम हमने 6 करोड़ 50 लाख रुपए का इंफ्रास्ट्रक्चर ऐड किया है। स्टेट ऑफ the art जो हमारे पास पॉली हाउसेज हैं, हाईटेक पॉली हाउसेज है, फाइटोट्रॉन है, हाइड्रोपोनिक्स है, ये सारी फैसिलिटी हमने यहाँ पे डेवलप कर दी हैं। और ये जो फैसिलिटीज़ हैं, अब ये फैसिलिटी एक स्टार्टअप के रूप में, एक ट्रेनिंग सेंटर के रूप में भी उभर के आई हैं। और इसमें हमारा एक जो कंपोनेंट है नेचुरल फार्मिंग, वो ये है कि अगर हम प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर में नेचुरल फार्मिंग टेक्निक के अनुसार अगर उसकी फसलों को ग्रो करें तो कम से कम कम केमिकल यूज़ किया जाएगा और लोगों को उसका ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो ये एक हमारा जो एक ये जो प्रोजेक्ट है, ये एक आप हम कह सकते हैं कि ये क्लाइमेट चेंज की रिजिलियंस के लिए भी है, क्योंकि इसमें प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर में और नेचुरल फार्मिंग का दोनों को ब्लेंड करके कि कैसे हम किसी फसल को जो है वो प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर में नेचुरल जो टेक्निक्स हैं उसके अनुसार उनको ग्रो करें और कम से कम उसमें जो है वो खाद या दूसरी चीज़ें जो केमिकल हैं वो उसमें कम से कम यूज़ करें। तो ये प्रोजेक्ट जो है ये हमारे ICAR से NAHEP एक बहुत बड़ी प्रोजेक्ट है जो कि वर्ल्ड बैंक के साथ फंडेड है, जिसमें मैं ICAR का और DDG education जो है डॉक्टर RC Agarwal जी, उनका भी धन्यवाद करता हूँ। और हमारे कोऑर्डिनेटर हैं national coordinator madam Anuradha Agarwal, और उससे पहले जो थे हमारे कोऑर्डिनेटर्स प्रभात जी और PK Ghosh जी, तो उनका भी धन्यवाद करता हूँ क्योंकि उन्होंने इस प्रोजेक्ट को शुरू में हमारे लिए कंसीडर किया और हमें इसकी फंडिंग की। ये लगभग 19 करोड़ का प्रोजेक्ट है और जिसमें हमारे पास मेजर जो फोकस है वो PG students का इंटरनेशनल ट्रेनिंग के ऊपर है कि अलग अलग बच्चों को, अलग अलग डिसिप्लिन के बच्चों को, फैकल्टी और जो स्टूडेंट्स हैं उन दोनों को मिला करके 30 से 35 लोगों को हमने अलग अलग यूनिवर्सिटीज़ में बाहर ट्रेनिंग देनी है, जिसके लिए हमारा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और हमने उसको शुरू भी कर दिया और उसका जल्दी से जल्दी हम बच्चों को बाहर भेजने का काम शुरू कर देंगे। और इसमें जो सबसे अच्छी बात यह है कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर ऐड किया है वो state of the art facility है। वो कुछ एक फैसिलिटी तो ऐसी है जो कि इंटरनेशनल लेवल की है, जो कि कहीं भी नहीं है, वो जो कि हमने यहाँ पे क्रिएट की है इस प्रोजेक्ट के माध्यम से। और इस आने वाले टाइम के लिए भी अगर ये इस प्रोजेक्ट की ये जो फैसिलिटीज़ हैं ये एक स्टार्टअप के रूप में आ रही हैं, क्योंकि काफ़ी लोग जो हैं ये Himachal Pradesh में अपना स्टार्टअप जो चला रहे हैं हाइड्रोपोनिक्स के ऊपर, पॉली हाउस के ऊपर, तो उनको हम ट्रेनिंग देने का एक कार्यक्रम भी कर रहे हैं।
और जिसमें हमने अलग अलग ज़िलों से जो लोग हिम राबी के नाम से यहाँ से लोग आते हैं जो कि अपना स्टार्टअप चलाने के लिए ट्रेनिंग, तो उसके लिए हम एक एज ए इंक्यूबेशन का काम भी करते हैं, यहाँ पे एक ट्रेनिंग देने का काम भी करते हैं। तो इस प्रोजेक्ट के माध्यम से इस यूनिवर्सिटी का जो है वो एक बहुत अच्छा एक फ्लैगशिप प्रोग्राम है ये, और जिससे हमें इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ फैसिलिटी भी प्रोवाइड करवाई गई ICAR ने। इसके साथ साथ जो NAHEP का प्रोजेक्ट है, इसमें हमने और जो कंपोनेंट 2 है, जिसमें हमने यहाँ पे एग्री दीक्षा एक वेब चैनल बनाया है, वर्चुअल क्लासरूम बनाया है, कैरियर डेवलपमेंट सेंटर बनाया है, एकेडमिक मैनेजमेंट सिस्टम को भी हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया है, और ई लर्निंग का जो है उससे भी हमने कोर्सेज डेवलप किए हैं। ये सारे NAHEP component 2 के अंडर आते हैं, जिसके ISRI जो है इसके डॉक्टर सुदीप जो मरवाह जो हैं उन्होंने हमें इसके लिए चुना हुआ है। तो इसमें ये 7 अलग अलग कंपोनेंट हैं जिनको हम इम्प्लीमेंट यहाँ पे कर रहे हैं, और मैं इसका PI होने के नाते इन सब प्रोजेक्ट्स का एक नोडल ऑफिसर भी हूँ, ताकि अगर कोई किसी की फंडिंग की ज़रूरत पड़े, कहीं किसी को ट्रैवल की ज़रूरत पड़ती है किसी यंग प्रोफेशनल को, तो हम प्रोजेक्ट से उसकी एक्सपेंडिचर को मीट आउट कर सकते हैं। So thank you very much sir.
मेरा नाम डॉक्टर संत प्रकाश है। मैं सेवानिवृत्त प्रोफेसर हूँ वेजिटेबल साइंस में और फ़िलहाल मैं Himachal Pradesh Krishi Vishvavidyalaya palampur में सलाहकार, एक कंसल्टेंट के रूप में सेवाएं दे रहा हूँ, क्योंकि यहाँ जो एक बहुत महत्वाकांक्षी परियोजना जिसका जिक्र हमारे प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर डॉक्टर राणा जी ने किया, उसी में ही मैं कंसल्टेंट हूँ और प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर में कंसल्टेंसी दे रहा हूँ। ये जो प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर है, जिसको संरक्षित खेती भी कहते हैं, संरक्षित खेती का आने वाले टाइम में और जो क्लाइमेटिक चेंज को मद्देनज़र रखते हुए और जो हमारी हिल्स हैं इसमें बहुत अच्छा पोटेंशियल है, क्योंकि जो प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन है, एक तो इसकी पैदावार ज़्यादा होती है, दूसरा ऑफ सीजन है, तीसरा इसकी जो अंदर गुणवत्ता आती है, क्योंकि एक सामान्य तापमान मिलता है, तो उस दिशा में हमारे पास बहुत सारी टेक्नोलॉजीज ऐसी हैं जिनको फार्मर्स ने अपनाया है और कृषि विभाग ने भी इस पे अनुदान के बेसिस पे बहुत सारे प्रदेश में प्रोटेक्टेड स्ट्रक्चर बनाए हैं, जिनके लिए हमारे पास फुल प्रूफ टेक्नोलॉजी है। अभी हम प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर में जो नेचुरल फार्मिंग का जो घटक है उसको हम अपना रहे हैं कि हम केमिकल फार्मिंग की जगह जितने भी न्यूट्रिएंट्स हैं उनको प्राकृतिक उसके घटक हों, उस दिशा में हम काम कर रहे हैं। ये जो हमारा प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर है, ये पहाड़ी क्षेत्रों में इसका इसलिए ज़्यादा महत्व है कि यहाँ जो मेंटेनेंस है, टेम्परेचर 50 या 48-50 हो जाता है तो उसको ठंडा करना के लिए बहुत एनर्जी चाहिए, मगर हमारा जो सामान्य तापमान है वो अगर 10 डिग्री सेल्सियस भी ऊपर चला जाए तब भी वो 35-40 से ऊपर नहीं जाता और हमारी फसलें जो हैं वो अंदर बच जाती हैं। और जो हमने इसमें संशोधन किया हुआ है कि जो नेचुरल वेंटिलेटेड पॉली हाउसेज हैं, जिनको तीनों दिशाओं से या चारों दिशाओं से जाली रखी हुई है 5-6 फुट, ताकि जो गर्म हवा है वो बाहर निकले और ठंडी हवा अंदर आए। तो एक तो उससे अंदर का तापमान सामान्य रहता है, दूसरा उसका जो कीट पतंगे हैं या जो हानिकारक वो भी अंदर नहीं आएंगे। और तीसरा प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर का ये भी है, एक साइंटिफिक है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट जिसको हम कहते हैं, क्योंकि अंदर जो फोटोसिंथेटिक एक्टिविटी है प्लांट्स की वो बहुत ज़्यादा होती है। फोटोसिंथेटिक एक्टिविटीज़ में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा और पानी की मात्रा से जो कार्बोहाइड्रेट्स बनते हैं वो ज़्यादा मात्रा में बनते हैं, पौधे को ज़्यादा एनर्जी मिलती है, इसलिए पौधा अंदर ज़्यादा हेल्दी हो जाता है और उसके परिणाम स्वरूप वो हमें 7 से 8 गुना ज़्यादा पैदावार देता है। और पॉली हाउस के लिए जो हमने आइडेंटिफाई की हैं, टमाटर एक लाभकारी फसल है, शिमला मिर्च रंगीन, पीली, लाल, हरी, ये भी लाभकारी है अंदर के लिए। और एक जो पार्थिनोकार्पिक जिसको पॉलिनेशन की ज़रूरत नहीं होती वो खीरा, वो भी अंदर लगता है। इसके अतिरिक्त हमारे जो छोटे स्तर के जो पॉली हाउसेज हैं, जैसे 100 वर्ग मीटर का है, 200 वर्ग मीटर का है, वो डोमेस्टिक रिक्वायरमेंट को पूरी कर सकते हैं। किसी छोटे परिवार के लिए एक 100 वर्ग मीटर का भी अगर एक पॉली हाउस हो तो उसको वर्ष भर अपनी घर की ताज़ा सब्जियां वो वहां से ले सकता है। क्योंकि देखिए, सब्जियां अगर हमें 365 दिन चाहिए और अगर हम रोज़ की 100-150 रुपया सब्जी पे खर्च करते हैं तो लगभग 50-60 हज़ार का बजट हमारा सब्जी पे जाता है। तो अगर ये डोमेस्टिक स्तर पे भी ये पॉली हाउस जो कल्टीवेशन है ये काफ़ी फ़ायदेमंद है, जिसमें हम निरंतर उपलब्धता रहेगी। तो ये तो प्रोटेक्टेड एग्रीकल्चर के बारे में था। दूसरा मैं कहना चाहूँगा कि हमारा हिमाचल प्रदेश बेमौसमी सब्जियों का घर है और यहाँ से जितनी भी सब्जियाँ हमारे वेजिटेबल ग्रोअर पैदा करते हैं वो बेमौसमी सब्जी के रूप में मैदानी क्षेत्रों में उसकी बहुत ज़्यादा मांग होती है और बहुत अच्छे भाव पे वो मिलते हैं। जैसे मैं एग्जांपल दूँ कि हरा मटर, अब हरा मटर जो मैदानी क्षेत्रों में है वो लगभग 15 फरवरी या एट the most वो फर्स्ट फोर्टनाइट ऑफ मार्च में ख़त्म हो जाता है। और उसके बाद जो हमारे निचले क्षेत्र हैं, मध्यवर्ती पहाड़ी क्षेत्र हैं, उनसे मार्च अप्रैल में सप्लाई चलती है। फिर उसके बाद जो हमारी मिड हाई हिल्स हैं वहाँ अप्रैल मई में, और उसके बाद जो हमारी हाई हिल्स हैं वहाँ मार्च अप्रैल में सोइंग होती है और वो जुलाई अगस्त में आता है। और जो ड्राई टेम्परेट जोन है, जो समुद्र तल से जिसकी ऊंचाई 3500 मीटर तक हमारी काश्त होती है, जो जिला लाहौल स्पीति और किन्नौर के भाग हैं, वहाँ बेमौसमी मटर जो है वो लगता ही अप्रैल मई में है और वो फसल हमारी अगस्त सितंबर में आती है और उस टाइम किसानों को खेत पे ही 70 से 80 रुपए किलो बिकते हैं, क्योंकि उसकी उस टाइम मांग होती है और देश के इन्हीं हमारा जो Himachal Pradesh है वो बेमौसमी सब्जियों का घर कहा जाता है, क्योंकि यहाँ निरंतर उपलब्धता है। टमाटर हम जून से अक्टूबर तक सप्लाई करते हैं, शिमला मिर्च हम जून से सितंबर तक सप्लाई करते हैं, बंद गोभी, फूल गोभी हम वर्ष भर पैदा करते हैं। आलू हमारे प्रदेश के अंदर CPRI है, जो केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र है, वो CPRI है, और वहाँ जितनी भी उन्नत किस्में प्रदेश के लिए रिलीज़ हुई हैं वो भी पॉपुलराइज हो रही हैं। और यहाँ आलू जो है वो तीन फसलें आलू की होती हैं। एक फसल तो जिसको हम ऑटम फसल कहते हैं वो सितंबर में लगती है और दिसंबर जनवरी में निकल जाती है। और एक हमारी जो मध्य पहाड़ी क्षेत्रों में है, कांगड़ा की, वो एक प्रमुख नकदी फसल है जो जनवरी में या दिसंबर एंड जनवरी में लगती है और आजकल अप्रैल मई में वो निकाली जाती है। और उसकी खासियत ये है कि वो प्रोसेसिंग के लिए बहुत ही उपयुक्त है और नीचे के बॉम्बे के, कलकत्ता के जो चिप्स के व्यापारी हैं वो यहाँ से थोक में, यानी कि ज़्यादा स्तर पे, ट्रक स्तर पे, जिसको हम ट्रक गार्डनिंग कहते हैं, उस स्तर पे इसकी खेती होती है। और जो हमारे ऊंचे पहाड़ी क्षेत्र हैं, जो शुष्क ऊंचे पहाड़ी क्षेत्र यानी ड्राई टेम्परेट, जहाँ बारिश नहीं पड़ती, बर्फ़ पड़ती है, वहाँ आलू बीज के लिए ग्रो किया जाता है। वहाँ कुफरी ज्योति और कुफरी चंद्रमुखी का जो बीज है वो लाहौल पोटैटो ग्रोअर सोसाइटी है, वो ज़्यादा तादाद में, उसको ज़्यादा मात्रा में पैदा करती है, प्रदेश की रिक्वायरमेंट भी पूरी करती है। और जितने हमारे पड़ोसी राज्य हैं, बल्कि गुजरात, महाराष्ट्र तक, कर्नाटका तक हमारे वहाँ से सीड जो है, आलू का बीज आलू जो है वो जाता है। तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका, आपने मुझे फसल क्रांति के इस चैनल पे अपने अनुभव साझा करने का मौका दिया। मैं फसल क्रांति टीम का तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ।